Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। education minister doctor Ramesh Pokhriyal Nishank ने अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से नीट व JEE postpone को लेकर कुछ क्वेश्चंस के रिप्लाई दिए हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन यह है कि सभी ओपोजिशन पार्टी के सीएम व सोनिया गांधी की मीटिंग हुई थी, नीट व JEE एग्जाम को होल्ड करने के डिसीजन एक पॉलिटिकल इश्यू बन चुका है। तो इस विषय पर education minister का कहना है कि बच्चे, पेरेंट्स और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार हमें स्टूडेंट का एकेडमिक ईयर बचाना है। मैं यह भी आपसे प्रार्थना करता हूं कि स्टूडेंट के करियर के लिए हमें पॉलिटिकल कंसिडरेशन से ऊपर उठना होगा और बच्चों के एकेडमिक ईयर के बारे में सोचना होगा। नीट व JEE postpone के रिगार्डिंग ममता बनर्जी ने कहा था कि अगर गवर्नमेंट बच्चों की प्रॉब्लम नहीं सुनती है तो वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। तो इसका जवाब देते हुए education minister ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने इसकी पिटीशन को खारिज कर दिया है और कहा है कि ज़िंदगी चलती रहेगी और बच्चों का एकेडमिक ईयर ख़राब नहीं होने देंगे। मैं ये कहना चाहता हूँ कि पार्लियामेंट और ऑफिस ओपन हो रहे हैं तो मेरे अनुसार हमें ये सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि जीरो एकेडमिक ईयर ना हो। आगे उनसे पूछा गया कि इस सिचुएशन के बारे में कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट हमारी बात नहीं सुन रही है और हमारी बात का जवाब नहीं दे रही है। तो इस विषय पर उन्होंने कहा है कि मैं महसूस करता हूं कि गवर्नमेंट स्टूडेंट के करियर की ही चिंता कर रही है, एकेडमिक ईयर बहुत ही इम्पोर्टेंट है और जीरो एकेडमिक ईयर घोषित होने से स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा, इसलिए हम एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना चाह रहे हैं। एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के लिए मेरे पास रोज़ाना काफ़ी मेल आते हैं। स्टूडेंट और पेरेंट्स बोल रहे हैं कि हम काफ़ी समय से तैयारी कर रहे हैं, हम नहीं चाहते कि जीरो एकेडमिक ईयर हो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन उनसे पूछा गया कि क्या ये पॉसिबल नहीं है कि एग्ज़ाम को 30 या 60 दिन के लिए आगे बढ़ाया जाए। इस पर उन्होंने कहा कि इस बात का कोई अंदाज़ा नहीं है कि ये महामारी कब तक ख़त्म होगी। इसका सॉल्यूशन यही है कि प्रिकॉशन के साथ एग्ज़ाम कंडक्ट होगी। नीट आगे उनसे पूछा गया कि नीट व JEE का अल्टरनेटिव मेथड जैसे ऑनलाइन एग्ज़ाम या फिर बोर्ड एग्ज़ाम बेस पर सिलेक्शन का ऑप्शन लिया जा सकता है क्या। तो उन्होंने कहा कि हायर एजुकेशन सिस्टम में स्टूडेंट का सिलेक्शन होने के लिए एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम की ज़रूरत है और सबसे अच्छा ट्रांसपेरेंट सिस्टम ऑब्जेक्टिव टेस्ट है और ये वर्षों से चला आ रहा है। अब हम इसको चेंज करने के अल्टरनेटिव मेथड यूज करेंगे तो बच्चों को बहुत बड़ा नुकसान होगा। नेक्स्ट उनसे पूछा गया कि उन स्टूडेंट का क्या होगा जो उनको चॉइस का सेंटर नहीं मिला है। तो इसमें उन्होंने जवाब दिया कि इस कंडीशन में एनटीए ने ये सुनिश्चित किया है कि 99% स्टूडेंट को उनका फर्स्ट चॉइस का एग्जाम सेंटर मिल चुका है और इस बार सेंटर भी इंक्रीज हुए हैं।
उनसे जब सेफ्टी मेजर्स की डिटेल्स के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि एनटीए ने मेडिकल एक्सपर्ट से एक एसओपी तैयार करवाई है और एग्ज़ाम के दौरान वो फॉलो होगी। तो दोस्तों, ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा प्रतीत क्या हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो चुका है कि नीट व JEE exam hundred percent ही अपने तय समय पर होगी। आपको फिजिकली और मेंटली तौर पर प्रिपेयर रहना होगा और आपको तय समय पर ही एग्ज़ाम देनी है। अभी postpone के कोई चांसेस नहीं है। गवर्नमेंट मन बना चुकी है एग्ज़ाम लेने का, तो ये एग्ज़ाम तय समय पर ही होगी। आपको अभी इधर उधर की बातें, postpone के वीडियोस देखने की बजाय अपने स्टडी पर ध्यान देना है, अपनी तैयारी पर ध्यान देना है और अच्छी सी स्टडी करके आपको अच्छी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज लेना है। यही हमारी आशा है। तो दोस्तों, अगर कोई इसके बारे में अपडेट मिलेगी तो मैं आपको ज़रूर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।